अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे। वीडियो के टाइटल से आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि आज की वीडियो में मैं आपके साथ अपनी Crockery की shopping शेयर करने वाली हूँ। मैंने अपने न्यू किचन के लिए दो डिनर सेट बाय किए हैं, तो आइए मैं आपको अपनी Crockery की shopping दिखाती हूँ। अपने न्यू किचन के लिए एक मैंने ये डिनर सेट बाय किया है, ये 72 पीसीस का सेट है। इसमें डिनर सेट के साथ साथ मैंने टी सेट भी मिला है मुझे, यानी कि 72 पीसीस है डिनर सेट और टी सेट दोनों हैं इसमें। तो मैं आपको पूरा डिनर सेट निकाल के दिखाती हूँ। ये मैंने कुछ प्लेट्स निकाली हैं। ये डिनर सेट मैंने अल-फ़तेह से लिया था, फैसलाबाद से, और इसके पीछे मेंशन भी है मेड इन इंग्लैंड। ये देखें, आप देख सकते हैं। चलिए मैं पूरा डिनर सेट निकाल के आपको दिखाती हूँ। तो जी व्यूअर्स, ये मैंने अपना पूरा डिनर सेट निकाल लिया है। ये एट पर्सनस की सर्विंग का डिनर सेट है। ये देखिए, मैं आपको पूरे डिनर सेट का एक ओवरव्यू दिखा रही हूँ। ये डिनर सेट मैंने अपने डाइनिंग टेबल के कलर कॉम्बिनेशन के हिसाब से लिया है। हमारा जो डाइनिंग था उसका कलर ब्लैक और गोल्डन था, तो मैंने इसलिए वाइट और ब्लैक शेड में लिया है। ये मैंने फैसलाबाद अल-फ़तेह से लिए बाई किया था और काफ़ी कॉस्टली पड़ा था मुझे, लेकिन मुझे बहुत अच्छा लगा था। इसकी जो सबसे अच्छी बात मुझे लगी थी वो ये थी कि ये बहुत ही लाइट वेट था। इसका जो मटेरियल है वो बोन है, ये पत्थर का डिनर सेट नहीं है। बहुत ही लाइट वेट है और बहुत ही प्यारा और डिसेंट सा लगता है। इस डिनर सेट की जो सबसे अट्रैक्टिव चीज़ मुझे लगी थी वो इसके ये सालन वाले बॉल्स थे। ये काफ़ी बड़े थे, इसमें टू के जी सालन ईज़िली हम लोग डाल सकते हैं। और ये डबल हैंडल के थे और बहुत ही प्यारे लग रहे थे। ये 72 पीसेस का डिनर सेट और टी सेट था, लेकिन इसमें स्पून्स वगैरह नहीं थे, ये स्पून्स के बगैर था। ये देखिए, मैं आपको इसके सालन वाले बाउल का क्लोज़अप दिखा रही हूँ। तो जी व्यूअर्स, ये मेरा पहला डिनर सेट था। थोड़ा महंगा था पर इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी थी। अब मैं आपको इस डिनर सेट के साथ साथ जो टी सेट था वो दिखाती हूँ। ये इसके साथ मुझे टी सेट था। टी सेट के साथ मुझे आठ कप मिले थे, आठ पिर्चे थी, एक शुगर पॉट था, एक मिल्क पॉट था और एक इसकी केटल थी। टी सेट का भी मटेरियल बहुत अच्छा था और इसके पीछे भी मेंशन था मेड इन इंग्लैंड। और इसके जो कप थे वो भी बहुत अच्छे थे, ना बहुत ज़्यादा बड़े साइज़ के थे ना बहुत छोटे थे, अच्छे थे इसके कप भी। एट पर्सनस की सर्विंग थी ये भी। ये देखिए, मैं आपको इसके कप दिखा रही हूँ। इसके कप प्याली शेप में थे, गोल पेंदे वाले। ये देखिए, और ये कप के ऊपर जो आप सिल्वर कलर की लाइन देख रहे हैं ये बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रही थी।
इस टी सेट की जो मेन अट्रैक्टिव चीज़ें थी वो एक इसका मिल्क पॉट, शुगर पॉट और इसकी कैटल थी। इसका जो मिल्क पॉट था इसमें भी दो कप मिल्क के ईज़िली हम लोग डाल सकते हैं। ये देखिए मैं ये आपको दिखाती हूँ, इसमें दो कप ईज़िली हम लोग मिल्क के डाल सकते हैं। और ये साथ ही इसका शुगर पॉट पड़ा है, ये भी डबल हैंडल वाला है। इसका कलर कॉम्बिनेशन भी बहुत प्यारा था और इसकी डिज़ाइनिंग इस टी सेट के बहुत ही हल्की सी है और बहुत ही अच्छा लग रहा है। ये टी सेट के साथ इसकी कैटल पड़ी हुई है। जो कैटल है इसमें हम लोग पाँच से छः कप मेरे हिसाब से तो इजीली चाय के डल सकते हैं, जो बड़े वाले कप हैं। ये देखें, ये इसकी बिल्कुल कैटल है और बहुत ही प्यारी और बहुत ही डिसेंट डिनर सेट था ये। मैं आपको एक दफ़ा अंदर से भी चेक करवाती हूँ। ये देखने में लग रहा है कि इसमें थोड़ी कैपेसिटी होगी, लेकिन इसमें चार से पाँच कप की ईज़िली कैपेसिटी अवेलेबल थी। तो जी व्यूअर्स, ये था मेरा डिनर सेट फर्स्ट वाला। अब मैं आपको सेकंड दिखाती हूँ। जो सेकंड डिनर सेट था वो मैंने फैसलाबाद में एक लोकल शॉप से बाय किया था। ये मेरा सेकंड डिनर सेट है और ये पत्थर में था, पत्थर बोन मिक्स था ये I think. ये सेवेंटी सिक्स पीसेस का सेट था और ये इसका टी सेट और डिनर सेट, ये भी दोनों चीज़ें ही थी। मैं इसको भी निकाल के आपको डिटेल में दिखाती हूँ। इसके ये भी एट पर्सनस की सर्विंग थी। आठ बड़ी प्लेटें थी चावल वाली और आठ छोटी प्लेटें स्नैक्स की और आठ ही प्लेटें थी इसमें सालन वगैरह डालने की। ये पहले वाले सेट के कंपेयर मुझे थोड़ा सा क्वालिटी में हल्का लगा था, क्योंकि ये हैवी भी बहुत ज़्यादा था, पत्थर प्लस बोन मिक्स था, इसलिए थोड़ा सा हैवी था। लाइट पिंक कलर का इसका बॉर्डर था, साथ में गोल्डन का टच था। ये बैक पे था, इसके पीछे मेंशन नहीं था कि ये कहाँ से, कहाँ की मेड है। ये आठ प्लेटें हमारी चावलों वाली थी और ये जो आठ प्लेट थी ये हमारी स्नैक्स वाली थी। अच्छा, जो इसकी मुझे एक बात डिफरेंट लगी वो ये थी कि इसकी बाकी सारे सेट्स की निस्बत जो इसकी स्नैक्स प्लेट थी उनका स्टाइल थोड़ा डिफरेंट था। उसकी पूरी प्लेट पे बॉर्डर था, बाकियों पे सिर्फ बॉर्डर हल्का सा साइड्स पे था। ये सालन वाली आठ प्लेटें थी। इसके साथ हम लोगों को दो डिशेस मिली थी चावल वगैरह डालने के लिए। और इस डिनर सेट में हमें सूप वाले स्पून और दो स्पून वैसे मिले थे। पहले वाले डिनर सेट में हमें कोई स्पून नहीं मिला था। इन दोनों डिनर सेट के साथ जो मैं स्पून यूज़ करूँगी वो अब मुझे सेपरेट से लेने पड़ेंगे, क्योंकि ये सिर्फ दो सालन वाले स्पून और सूप वाले स्पून थे और स्पून इसके लिए अलग से बाय करने पड़ेंगे। इसके साथ ये हमें सॉल्ट और ब्लैक पेपर पॉट मिले थे। ये साथ में प्यालियाँ हैं इसकी और ये दो डोंगे थे सालन वगैरह के, के लिए। नहीं, ये दो जो डोंगे थे ये हमारे रायता वगैरह के लिए थे। ये जो दो डोंगे हैं ये हमारे सालन के लिए हैं।
इनकी भी कैपेसिटी बहुत ज़्यादा थी, इसमें टू के जी सालन ईज़िली हम लोग डाल सकते थे। यानी अगर आपके घर में एक दो गेस्ट आ रहे हैं फिर आप ये डोंगे यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि इतना कम सालन डाला हुआ इसमें वैसे ही अच्छा नहीं लगेगा। अगर आपके घर में गेस्ट आठ दस आ रहे हैं फिर ही हम आप ये डोंगे यूज़ कर सकते हैं। इस डिनर सेट के साथ जो टी सेट था वो ये वाला था, ये भी एट पर्सन की सर्विंग थी। इसमें भी वैसे ही एक कैटल, एक टी पॉट, एक मिल्क पॉट और आठ ग्लास, आठ कप थे और आठ पिर्चे थी। इसमें एक एक्स्ट्रा चीज़ जो मिली थी वो ये स्नैक्स प्लेट या फिर आप इसको एग प्लेट कह सकते हैं। कप दोनों डिनर सेट के तकरीबन सेम ही थे, बस थोड़ा सा फ़र्क था इनमें, शेप में थोड़ा बहुत उन्नीस बीस का फ़र्क है, बाकी कप सेम थे और मटेरियल का फ़र्क है इन दोनों डिनर सेट में। जो फर्स्ट वाला डिनर सेट था वो थोड़ा एक्सपेंसिव था, ये ज़रा बजट में कह सकते हैं आप इसको, ये बजट में था। ये है इसकी एग प्लेट कह सकते हैं आप इसको, इसको स्नैक प्लेट भी कह सकते हैं। ये इसके साथ मुझे एक्स्ट्रा मिली है। बाकी ये साइड पे इसकी पिर्चेस पड़ी हुई हैं, आठ पिर्चे हैं इसके साथ। और बाकी इसके साथ मुझे एक मिल्क पॉट मिला है। जो इसका मिल्क पॉट है वो ज़रा छोटा है, इसमें मुझे लग रहा है एक कप बस दूध का डलेगा। और जो शुगर पॉट है वो इसका, उसकी कैपेसिटी ठीक है, उसमें हम लोग शुगर डाल सकते हैं, उसमें एक कप तो डल सकती है शुगर की। और साथ में ये इसकी केटल है। इसकी केटल का साइज़ मुझे पहले वाले डिनर सेट की निस्बत छोटा लग रहा था, लेकिन मैंने मेजर करके देखा था, दोनों की जो कैपेसिटी है वो बिल्कुल सेम है। मैंने पानी डाल के देखा था तो जितना उसमें पानी डलता है उतना ही इसमें डलता है। ये मैं आपको एक दफ़ा अंदर से चेक करवाती हूँ कि इसकी ये बाहर से देखने में छोटी लग रही है, लेकिन अंदर से ये काफ़ी खुली है। तो जी व्यूअर्स, ये थी मेरी कुछ Crockery की शॉपिंग। अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके साथ मज़ीद अपनी Crockery की शॉपिंग और अपनी किचन की वीडियो शेयर करूं तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया।